श्री देवी का राजकी ये समान के साथ अंतिमसंसकार होगा उनके अंतिमसंसकार के समय मुंबाईल पुलिस सलामी देगी मुंबाई पुलिस बैंड सेलिब्रेशन स्पोर्ट्स क्लब पहुँच गया है श्री देवी की आत्माव की शान्ती के लिए प्रशंसक कर रहे हैं प्रार्थना लोखनवाला में स्थित सेलेबरेशन स्पोर्ट्स क्लब के बाहर श्री देवी के प्रशंसक लंबी-लंबी कतारों में खड़े हैं उनके हाथों में फूल हैं और वेह अपनी पसंदीदा अभिनेत्री की आत्माव की शांती के लिए प्रार्थना कर रहे हैं आज सुबह 9 बजे उनके पाठ्थिव शरीर को कलब में लाया गया उनके परिवार के सभी सदस्य भी यहाँ पहुँच गए हैं आम लोगों के लिए सुबह 10 बजे के बाद कलब के दरवाजे खोले गए लेकिन देश भर से आये उनके प्रशंसक अपनी पसंदीदा अभिनेत्री को अंतिम विदाई देने के लिए सुबह 6 बजे से ही वहां कतारों में लग गए थे करनाटक और चन्नाई से भी उनके प्रशंसक मुंबई पहुँचे हैं श्रीदेवी की ससाइटी के लोग नहीं मनाएंगे होली श्रीदेवी लोखंडवाला के जिस ग्रीनेकर ससाइटी में रहती थी वहां के लोगों ने दुखकी इस घड़ी में होली नहीं मनाने का फैसला किया है श्री देवी के परिवार वालों की तरफ से तमिल नाडू के शिवकाशी में संचालित ट्राइमरी स्कूल के बच्चों ने उन्हें श्रदांजली दी कमिल नाडू में श्री देवी के पैतरिक गावमीना मपती में शौकील है श्रदांजली देने पहुंची एश्वर्य राय और सुश्मिता सेम